नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Roshan Sah Study Point पे। यह वीडियो होने वाली है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के ऊपर। इसमें हम बाकी के बचे हुए टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो जिसमें हमारा पहला टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के महत्वपूर्ण पक्ष। तो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के महत्वपूर्ण तीन पक्ष बताए गए हैं। तो पहला है व्यापार का परिमाण, यानी व्यापार का परिमाण। दूसरा व्यापार संयोजन, तीसरा है व्यापार की दिशा। तो व्यापार के संयोजन की बात करें, जो कि पहला पॉइंट है इसमें, तो व्यापार की गई वस्तुओं का वास्तविक तौल ही परिमाण कहलाता है। यानी कि जो वस्तुएं व्यापार की गई हैं ना, जिन वस्तुओं का व्यापार किया गया है, उसके वास्तविक तौल को व्यापार का परिणाम कहा जाता है। परंतु व्यापारिक सेवाओं को तौल से मापा नहीं जा सकता। जाहिर सी बात है, अगर कोई भी सेवा हम कर रहे हैं, सेवा का तो हम कोई तौल नहीं सकते ना, लेकिन हम उसके मूल्य को जरूर लगा सकते हैं कि हाँ, आपने इतने देर तक इस कार्य को किया है तो उसके अकॉर्डिंग आपको पैसा मिलेगा। तो कहा जाता है कि व्यापारिक सेवाओं के तौल को मापा नहीं जा सकता, तो इसलिए व्यापार की गई वस्तुओं का, यानी जो व्यापार की गई वस्तुएं हैं तथा सेवाओं के कुल मूल्य को व्यापार का परिणाम कहा जाता है। यानी कि जो भी वस्तुएं हैं और जो भी सेवाएं हैं उनके उनको मिला के जो भी बनता है उसे हम व्यापार का परिणाम कहते हैं। हमारा दूसरा पॉइंट है व्यापार संयोजन। तो कहा जाता है पिछली शताब्दी में देशों द्वारा आयातित व निर्यातित वस्तुओं में परिवर्तन आई है। यानी कि जो पहले, जिस प्रकार से पहले आयात और निर्यात किया जाता था ना वस्तुओं का, उसमें क्या आ गया है, परिवर्तन आ गया है। दूसरा पॉइंट इसमें कहा जाता है सर्वप्रथम जो प्राथमिक उत्पादों का व्यापार हुआ करता था, यानी कि जो पहले पहले के ज़माने में जो भी व्यापार होता था ना, वो प्राथमिक वस्तुओं का होता था। बाद में औद्योगिक वस्तुओं ने उसका स्थान ले लिया। अब जाहिर सी बात है, जब जब जिस समय में जो चीज़ें ज़्यादा उत्पादित होंगी उसका ही व्यापार होगा। अर्थव्यवस्था का अर्थ तो यही होता है। तो पहले जब पहले पहले जब कृषि कृषि से संबंधित अनाज वगैरह ज़्यादा उत्पादित होते थे तो उन सभी चीज़ों का आयात व निर्यात होता था। फिर बाद में जब औद्योगिक औद्योगिकरण आया जिसके द्वारा मशीनरी लगी, फिर वस्तुओं का निर्माण होने लगा, तो फिर वो आयातित क्या औद्योगिक वस्तुएं थी उनका आयात निर्यात होने लगा। तो इसके कारण क्या हुआ, विश्व के अधिकांश क्षेत्रों में विनिर्मित वस्तुओं का आधिपत्य आने लगा। जाहिर सी बात है, जब चीज़ें बनी बनाई मिलेंगी, विनिर्मित मिलेंगी, हमें उसमें कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, तो हम तुरंत जाएंगे खरीदेंगे और उसका आधिपत्य जाहिर सी बात होगा ही। क्योंकि अगर हम कपड़े की बात करें, अगर कॉटन बनता है फिर उससे धागे निकालेंगे, फिर एक सूती कपड़ा बनाया जाएगा, वहीं पे मशीनरी उसको तुरंत तैयार कर देगा। तो जो चीज़ें जल्दी निर्मित हो रही है हम उसी की ओर भागते हैं। तो फिर उसने क्या कर लिया, विनिर्मित वस्तुओं ने अपना आधिपत्य कर लिया। समय में सेवाओं का व्यापार प्रमुख होने लगा, यानी समय के साथ जो क्या था, सेवाओं का व्यापार था ना, वो क्या हो गया, प्रमुख होने लगा। समय के साथ यानी सेवाओं का, सेवाएं यानी जो भी हम सर्विस देते हैं उनका क्या होने लगा, व्यापार होने लगा। तीसरा पॉइंट है व्यापार की दिशा। तो वर्तमान काल में विकासशील देश बहुमूल्य पूरक वस्तुओं तथा शिल्प आदि का निर्यात किया करते हैं। यानी कि आज के समय में क्या हो गया है, जो विकासशील देश हैं वो क्या कर रहे हैं, जो हस्तशिल्प वस्तुएं हैं यानी शिल्प हैं और बहुमूल्य परक जिनका मूल्य अधिक है, उन वस्तुओं का क्या करने लगे हैं, आयात निर्यात करने लगे हैं, आयात नहीं निर्यात करने लगे हैं, जो कि केवल तब क्या था, जो कि यूरोपीय देशों को निर्यात किया जाता था, जो कि केवल पहले यूरोपीय देशों को ही निर्यात किया जाता था। तो 19वीं शताब्दी में दिशा में परिवर्तन हुआ। तो फिर क्या हुआ, 19वीं शताब्दी में दिशा में क्या हो गया, परिवर्तन हो गया। जो यूरोप है वो क्या करने लगा, यूरोपीय देशों ने अपने उपनिवेशों, उपनिवेशों में विनिर्मित वस्तुओं के स्थान पर उनसे कच्चे माल का आयात करने लगे। अब क्या थे, जो यूरोपवासी थे ना, वो क्या न लगे, क्या करने लगे, जो उनके उपनिवेश थे यानी जिनके ऊपर वो शासन किया करते थे, उनसे वो क्या करने लगे, कच्चे माल का आयात करने लगे। अब कच्चे माल का आयात करने लगे और विनिर्मित वस्तुओं का क्या करने लगे, निर्यात करने लगे। तो 19वीं शताब्दी में विकासशील देशों ने विक-, विकसित देशों के साथ प्रतिस्पर्धा करना आरंभ कर दिया। यानी कि 19वीं शताब्दी तक तो यूरोप ने किया, फिर उसके बाद 20वीं शताब्दी आते ही क्या हुआ, जो विकासशील देश थे उन्होंने भी विकसित देशों के साथ क्या करना शुरू कर दिया, प्रतिस्पर्धा शुरू कर दिया। इस प्रकार जो है व्यापार की दिशा में परिवर्तन आया। तब जहां केवल विकासशील देश ही, विकास, विकसित देश ही व्यापार किया करते थे, वहीं अब विकासशील देश भी व्यापार। नेक्स्ट टॉपिक है, ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, आप इसे इम्पोर्टेंट मार्क कर सकते हैं।
व्यापार संतुलन यानी संतुलन क्या होता है? संतुलन शब्द से आप समझ चुके होंगे कि यानी समानता बनाए रखना, यानी एक तरफ 10 किलो का वेट है तो दू-, दूसरी साइड भी 10 किलो का वेट होना चाहिए, तभी संतुलन बना रहेगा। नहीं तो एक साइड ज़्यादा हो जाएगा तो दूसरा साइड अपने आप ही ऊपर हो जाएगा और एक साइड नीचे हो जाएगा। तो संतुलन को हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। तो व्यापार में किस प्रकार से इसका प्रयोग किया जाता है व्यापार संतुलन का? तो क्या होता है, एक देश दूसरे देश को कुछ वस्तुएं या सेवाएं भेजता है। जाहिर सी बात है, एक देश दूसरे देश को कुछ सेवाएं देता है या कुछ वस्तुओं और सेवाओं को अपने देश में मंगवाता है, या तो वो देता है या फिर मंगवाता है। इसी आयात और निर्यात, ये इसी आयात और निर्यात के अंतर को क्या कहा जाता है? व्यापार संतुलन है। यानी एक हाथ से लो एक हाथ से दो, इसे ही व्यापार संतुलन कहा जाता है। अगर आपके पास प्रौद्योगिकी औद्योगिकी के सामान ज़्यादा निर्मित होते हैं, विनिर्माण की चीज़ें ज़्यादा विकसित होती हैं, निर्मित होती हैं, तो आप मुझे दीजिए, मैं आपको कच्चा माल दूंगा। मेरे पास गेहूं, चावल या खनिज ये सारी ज़्यादा होती हैं तो मैं आपको ये दूंगा, लोहा इस्पात दूंगा। तो इस प्रकार से दोनों देश या दो से अधिक देश आपस में व्यापार संतुलन बनाए रखते हैं। तो इसके दो प्रकार बताए गए हैं, धनात्मक और ऋणात्मक। यानी व्यापार संतुलन के दो प्रकार होते हैं, धनात्मक और ऋणात्मक। पहला है हमारा धनात्मक। धनात्मक में क्या होता है, इसके अंतर्गत व्यापार में जब कोई देश निर्यात की गई वस्तुओं से अधिक धन अर्जित करता है, यानी जब वो कोई चीज भेजता है दूसरे देश को तो उससे वो अधिक धन प्राप्त करता है बजाय आयात की गई वस्तुओं की अपेक्षा। यानी कि जब वो भेजता है वस्तुओं को तो, तो अधिक धन प्राप्त करता है, लेकिन जब मंगवाता है यानी आयात करवाता है तो वो कम धन, मतलब कम धन देता है दूसरे देश को। तो ये क्या हो गया, धनात्मक, यानी एक देश को फायदा हो रहा है, तो ये हो गया धनात्मक। दूसरा है ऋणात्मक। ऋणात्मक में इसके अंतर्गत व्यापार में जब कोई देश निर्यात की गई वस्तुओं से कम धन अर्जित करता है, यानी कि वो अपना चीज भी दे रहा है और धन भी कम अर्जित कर रहा है और आयात पर अधिक खर्चा कर रहा है, चीज भी दे रहा है, पैसे भी कम मिल रहे हैं और चीजें मंगा रहा है तो पैसे भी ज्यादा दे रहा है, तो इसे कहते हैं ऋणात्मक व्यापार संतुलन। नेक्स्ट टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रकार। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के महत्वपूर्ण दो प्रकार बताए गए हैं। पहला द्विपार्श्विक व्यापार और दूसरा है बहुपार्श्विक व्यापार।
द्विपार्श्विक व्यापार, इसमें क्या होता है, दो देशों के बीच अर्थात दो देशों के द्वारा एक दूसरे के साथ किया जाता है। यह देश निर्दिष्ट वस्तुओं का व्यापार करने के लिए आपस में सहमति करते हैं। यानी ये जो द्वि द्विपार्श्विक व्यापार होता है केवल दो देशों के साथ ही किया जाता है। इसमें दो देश आपस में सहमति करते हैं, उसके बाद ही वो क्या करते हैं, व्यापार करते हैं। उदाहरण के लिए हम कह सकते हैं, एक देश जिसके पास औद्योगिकृत औद्योगिकृत वस्तुएं ज़्यादा होती हैं, वो कहता है कि आप दूसरे देश से कहता है कि आप मुझे कच्चे माल दो और मैं उत्पादन तैयार करके आपको क्या करूँगा, दूंगा। तो इस प्रकार से वो दोष आपस में, दो देश आपस में व्यापार करते हैं, तो इसे क्या कहते हैं, द्विपार्श्विक व्यापार कहते हैं। दूसरा है बहुपार्श्विक व्यापार। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है बहुपार्श्विक, यानी इसमें एक देश से नहीं, यानी एक से अधिक देश आपस में मिलकर व्यापार किया करते हैं। तो बहुपार्श्विक व्यापार बहुत से व्यापारिक देशों के मध्य किया जाता है, यानी जो व्यापारिक देश होते हैं उनके साथ किया जाता है। वही देश अन्य अनेक देशों के साथ व्यापार कर सकता है। जाहिर सी बात है, बहुपार्श्विक व्यापार व्यापारी हैं तो वो किसी भी देश के साथ क्या कर सकते हैं, व्यापार करते हैं। वो अन, अनेक देशों के साथ व्यापार करते हैं। देश के कुछ व्यापारी साझेदारों को सर्वाधिक अनुकूल राष्ट्र की स्थिति प्रदान कर सकता है। यानी कि जो देश के कुछ व्यापारिक होते हैं ना, वो साझेदार होते हैं, तो क्या करते थे, सर्वाधिक अनुकूल राष्ट्र यानी एम एफ एन, यानी एम एफ एन आपसे पूछा जाए तो इसका फुल फॉर्म है सर्वाधिक अनुकूल राष्ट्र, कि इसे क्या होती है, स्थिति प्रदान कर सकता है। इससे क्या होती है, एक स्थिति प्राप्त हो जाती है। तो ये है व्यापार के दो महत्वपूर्ण पक्ष, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के द्विपक्षीय और बहुपक्षीय। नेक्स्ट टॉपिक है विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ। इसके बारे में आप कई बार सुन चुके होंगे। जब भी हम व्यापार की बात करते हैं तो व्यापार का नाम आते ही हमारे ज़बान पे डब्ल्यू टी ओ ज़रूर आ जाता है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि डब्ल्यू टी ओ यानी विश्व व्यापार संगठन ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है विश्व में व्यापार को बढ़ावा देने के लिए। तो विश्व व्यापार संगठन विश्व में व्यापार को क्या करता है, बढ़ावा देता है। इसकी स्थापना यानी जो डब्ल्यू टी ओ है इसका रूपांतरण किया गया था, फिर इसका बाद, बाद इसका नाम रखा गया था। तो जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में डब्ल्यू टी ओ इसका नाम रखा गया। तब से लेकर अब तक व्यापार के नियम कार, कार, कायदे कानून की देखरेख करता है। यानी कि जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में इसका रूपांतरण कर दिया गया डब्ल्यू टी ओ में। तब से ये क्या करता है, जो जो भी विश्व में व्यापार के नियम और कायदे हैं उसका लेखा जोखा और देखरेख यही करता है डब्ल्यू टी ओ।
इस संगठन से पहले डब्ल्यू टी ओ हुआ करता था, यानी कि डब्ल्यू टी ओ से पहले जी ए डबल टी गेट हुआ करता था। यह अपना कार्य उचित ढंग से नहीं कर पाया, यानी जो गेट था वो अपना कार्य उचित ढंग से नहीं कर पाया, जिसके कारण डब्ल्यू टी ओ अस्तित्व में आया, जिसके बाद डब्ल्यू टी ओ अस्तित्व में आया। डब्ल्यू टी ओ के मुख्य कार्य की बात करें तो पहला, ये अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट बात तो यही है कि ये क्या करता है, विश्व में व्यापार को बढ़ावा देता है। दूसरा पॉइंट है, व्यापार संबंधित नियम कायदे कानून को बनाता है, यानी व्यापार से रिलेटेड जितने भी कानून होते हैं, कायदे होते हैं, सभी का निर्माण कौन करता है, डब्ल्यू टी ओ करता है। तीसरा पॉइंट है इसमें मुक्त व्यापार को बढ़ावा देता है, सीमा शुल्क को कम करने का प्रयास करता है। यानी मुक्त व्यापार, यानी जब दो देश व्यापार कर रहे हैं तो मुक्त हो, उसमें किसी भी प्रकार का कर, टैक्स या लाइसेंस की जरूरत ना पड़े। कि आप सुन चुके होंगे लाइसेंसी व्यवस्था के बारे में, तो इस प्रकार का कुछ ना हो, सीमा शुल्क ना लगे, यानी बॉर्डर का पैसा ना लगे, आराम से स्मूथली व्यापार हो सके, तो इसका भी प्रयास कौन करता है, डब्ल्यू टी ओ करता है। चौथा पॉइंट रहेगा, देशों के बीच में लड़ाई झगड़े वह विवादों समस्याओं को सुलझाता है। विश्व व्यापार संगठन व्यापार के साथ देशों के जो बीच जो आंतरिक विवाद होते हैं या कोई से भी विवाद होते हैं उनको भी सुलझाने का प्रयास करता है, जो भी समस्याएं होती हैं। पांच।